बाकी खुश रहो।
तो hello guys, welcome back to my new video. आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार की photo editing करने वाले हैं, फायर eye burning editing. तो इसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से picsart एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद उसमें अपनी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद टूल में जाके एडजस्ट में जाके सैचुरेशन को कर देना है फुल, और हाईलाइट को भी कर देना है फुल, और शेडो को कर देना है माइनस। उसके बाद टिक पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको करना क्या है, आपको जाना है क्रॉप में, और क्रॉप में जाने के बाद आपको पोर्ट्रेट साइज में इसे क्रॉप कर लेना है। उसके बाद टिक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे ऐड फोटो में जाना है जेरा, और उसमें जे पी एन जी को ऐड कर लेना है। इस पी एन जी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसे वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपको ब्लेंड में जाके मल्टीप्लाई पर क्लिक कर देना है और आपको कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर लेना है, जैसे मैं एडजस्ट कर रहा हूँ। एडजस्ट करने के बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना। टूल्स में जाके एडजस्ट में जाके सैचुरेशन को माइनस करके इरेजर पर क्लिक करके फिर से इरेजर पर क्लिक करके जो हमने पीएनजी ऐड किया है सिर्फ उसके बीच में और उसमें आपको इरेजर मारनी है, जैसे मैं मार रहा हूँ। जब तक मैं इरेजर मार रहा हूँ तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लो यार। तो ये बस हमने मार ही लिया है जी, आपको बिल्कुल ध्यान से मारना है। और उसके बाद जो हम हमसे गलती से फेस पर लग गया है, हमारा black and white effect लग गया है, वो आप रिस्टोर पर क्लिक करके फिर से फेस पर मार सकते हो, फिर से हमारा वो वापस आ जाएगा black and white effect, जैसे मैंने ये मार लिया। उसके बाद हमने बिल्कुल सही तरीके से अरेज और रिस्टोर कर लिया। इसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। टिक पर क्लिक कर देने के बाद आपको करना क्या है, टूल्स में जाके एडजस्ट में जाके सैचुरेशन को बिल्कुल माइनस कर देना है। उसके बाद इरेजर पर क्लिक करके हम हमने जो पीएनजी ऐड किया था उसके राइट और लेफ्ट साइड फिर से ब्रश को मार देना है। इसके बाद आपकी वीडियो 80-90% बन के तैयार हो चुकी है। तो आगे देखिए क्या करना है। उसके बाद आपको कहीं पर भी नहीं जाना, आपको फिर से ऐड फ़ोटो में जाना है। ऐड फ़ोटो में जाने के बाद आपको सर्च करना है, जहाँ पर सर्च करना है आपको जहाँ पर स्मोक इफेक्ट, ये आ जाएगा दूसरे नंबर पर। और उसके बाद ये पाँचवें नंबर पर जो है इसको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपको इसे फुल साइज करके ब्लेंडिंग में जाके इसको कर देना है आपको लाइटन, और जैसे मैं एडजस्ट करूँगा बिल्कुल वैसे एडजस्ट करना। तो हाँ, बिल्कुल ऐसा एडजस्ट कर लेना है। इसके बाद आपको इरेजर पर क्लिक करना है। इरेजर पर क्लिक करने के बाद आपको फुल साइज करके रेजर का बिल्कुल आपने नोज तक मार देनी है रेजर। उसके बाद आपको रेजर नहीं मारनी। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको टूल्स में जाना है, एडजस्ट में जाना है और इसकी सैचुरेशन को बिल्कुल प्लस कर देना है और टिक पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से टूल में जाना है, सैचुरेशन को प्लस करके क्लैरिटी को प्लस कर देना है और टिक पर क्लिक कर देना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Thanks for watching.